महार महार आओ घटोत कच जीवन से भहत निराश लगते हो कल संध्या ही आए और आज सुबा ही आगए हमें ललकार में पराग जोतिशपुर बड़ी सुन्दर जगा है कामदेव ने इसे अपने हाथों से रचा है दो चार दिन ठहर जाते तन एक ठ्रमन कर लेते तब चले आते कि वैसे भी पराग जोतिशपुर के वासी अतित्री सतकार में बहुत प्रसिद हैं कि स्थान ग्रहेंट करो अच्छा तो इस नगरी को कामदेव ने बसाया हाँ कामदेव की इस नगरी में अकेले घुमने का क्या आनंद हाँ कोई तुम्हारे जसी सुन्दर प्रेमी का यह पत्नी हो तो बात भी है रहा अतितिति समझ करें हम तो चाहते हैं कि वो हमें अपना जमाई समझ कर हमारा आदर करें तो तुमारी लोग विजये का घमंद और गॉरव मा के गर्ब से लेकर पैदा होते हुँ ठीक कहती हो परन्तु जहां तक हमारा प्रश्ण है हमारा ये घमंड और गौर आर्यों की तुलना में दूगुना है क्यों क्यों कि हम केवल आर्य महावीर पांडु पुत्र भीम की ही संतान नहीं प्राक्रमी असुर माता हे डंबा के पुत्र भी है अच्छा ये वेर्थ का व क्योंकि मृत्तक शरी तो परिक्षा देगी नहीं सकता है कि पूछे कोई भी प्रश्ण पूछे यादि मैं उत्ता ना दे पाई तो अपनी पराजा स्रीकार कर लोगे तो फिर ध्यान देकर मेरा प्रश्ण सुनों मैं तुम्हें कथा सुनाता हूं जो कथा के साथ एक प्रवेट्ति का व्यक्ति शरंदीप में रहता था वो एक वैश्य पर मोहित हो गया वैश्य भी उस पर मर्मिटी दोनों ने विवाहत तो नहीं किया किन्तु उनके अनैतिक संबंध से एक पुत्री का जन्म हुआ वैश्य तो वैश्य ही थी पुत्री के जन्म के और वह उस व्यक्ति के साथ भाग गए पीर क्या हुआ उस कामुक व्यक्ति ने वैश्य से जन्मि उस पुत्री को पाल पोसकर बढ़ा किया बड़ी होकर वह युवत्ति सुन्दर तामै अपनी माता से भी आगे निकल गई इतनी अधिक सुन्दर कामिनी युवत्ति को अप उसको पाल फोसकर बढ़ा किया है वो युवति उस कामुक व्यक्ति के जहांसे में आ गई और दोनों में अनैतिक संबंध हो गए इन संबंधों के फल स्वरूप उस युवति ने एक बालिका को जन दिया और अब मैं अपना प्रश्ण पूछू पूछो जिस बालिका ने जन दोनों पुत्रियां यह कैसे संभव है कि दो त्री किन्तु एक अन्या इहीं की समय में पुत्री और दो इत्री दोनों तो नहीं हो सकती इसका उत्तर ये है कि शास्त्रों के प्रमान से उस कामों की व्यक्ति ने उन दोनों इस्त्रियों में से किसी से भी विवाह नहीं किया था इसलिए उससे उत्वपन होने वाली संतान से उसका कोई संबंद नहीं बना तो फिर पुत्री जदो इत्री का तो प्रश्न ही नहीं उठता तो महार गई हो मोर्वी तुम्हें अपनी पराजय स्विकार करने होगी कि अच्छा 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 जज सुुुमु सकते प्टच जज सुुुर। ताँ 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 जदी मेरे ताँ श्री श्री कृष्ण ने तुझसे विवाह करने की आगया ना दी होती तो आज मैं तेरा वद्ध कर देता क्योंकि तुने इतने नव्यूवकों को मौत के घाट उता रहा है कि तेरी हत्या करना कोई पाप ना होता बोल तुझे अपनी पराजे स्विकार है य आज से आप मेरे स्वामी है और मैं आपकी दासी मुझसे विवाह करके मुझे करतार्त कीजिए जीत घटोत कचने लिया युद्ध और अभिमान हार गई तब मौर वी किये समर्पित प्राण किये समर्पित प्राण उदय हुआ फिर प्रेम का निले हृदय और हाथ निश्चय दोनों ने किया दे जीवन भर साथ दे जीवन भर साथ मैं आ गया था एश्री मैंने मोर्वी का अभिमान चूर चूर कर दिया है उसे बुद्धी और बाल दोनों में हरा कर आपकी आगया का पालन भी किया और उसका सिर अपनी पैरों में भी चुका दिया और बदाई हो वत्स बहुत बहुत बदाई हो हमें विश्वास था के तुम अवश्य सफल होकर लोटोगे वत्स अभिमान मानव प्रवृत्ती का विकार है सूरी का दोश उसका ग्रहन है और मानव का दोश अभिमान उसे तो तूटना ही चाहिए मोर्वी अपना अभिमान छोड़कर महान हो गई यदि आग्या हो तो एक प्रशन पूछोता है श्री आग्या पराय मांगते हैं वत्स तुम तुमेरे अपने हो पूछो क्या प्रशन है तुमारे मन में संसार में ना जाने कितने शूरवीर बलवान और शक्तिमान नव्योवक हैं तुम आपने मोर्वी का अभिमान तोड़ने के लिए मुझे ही क्यों चुना क्यूं क्या मोर्वी तुमें अच्छी नहीं लगी वत्स अच्छी लगी बहुत अच्छी लगी किन्तु मेरे प्रशन का ये उत्तर तो नहीं किन्त तुम ये प्रश्ण क्यों पूछना जाते हो इसलिए कि आप कोई कारेया कारण नहीं करते हैं कि आपके मुख से निकला हुआ कोई भी शब्द अर्थ ही नहीं होता आपके हर आदेश में स्रिष्टी का कोई न कोई भेद अवश्य छिपा होता है मैं आपके उस आदेश के भेद को जानने के लिए उत्सुक हूँ तो यू कहो वत्स के तुम भविश्य के आंगन में ज्ञाक कर देखना चाहते हो तो यू ही समझ लीजिए किन्तु मैं आपके आदेश का कारण अवश्य जानना चाहता हूँ तो सुनू वत्स, यहां संसार में घटनाएं उसी समय जन्म लेती है जब महान व्यक्तियों का परसपर मिलन होता है तुम्हारा मोर्वी का मिलन और विवाह कोई साधारण घटना नहीं है तुम महाबली भीम और मायावनी भाविश्री हिडिम्बा के पुत्र हो और मोर्वी स्वयम्मायावनी तुम्हारा ये संबंद भविश्य में ऐसी घटनाओं को जन्म देगा जो तुम दोनों की महानता में और भी व्रिद्धि करेंगे क्यूं वत्स? क्या तुम्हारी सुद्दर से संतुष्टी नहीं हुई? मैं धन्य हो गया तो चलो वत्स इंद्रप्रस्थ चलते हैं तुम्हारा विवाह वहीं संपन्न होगा यदि आग्या हो तो मैं माताश्री के पास हो आँ अवश्य जाओ वत्स विवाह से पहले माता का आशिरवाद लेना यूँ भी तुम्हारा परमधर्म है मैं केवल आशिरवाद लेने नहीं जा रहा हूँ मेरे विवाह में उनकी उपस्तिती अनिवारे है मैं उन्हें अपने साथ इंद्रप्रस्थ लाने जा रहा हूँ किसी भी बहाने से माता के चरण छूना स्वर्ग के द्वार खट खटाने के समान होता है वत्स रहा प्रश्न भावीश्री को इंद्रप्रस्थ लाने का तो अवश्य जाओ प्रयत्न करके देख लो कि आयुश्मान भाव कि अब हाले हाँ ए आयुश्मान भाव राव कि अवश्मान C कि आयुश्मान भाव